अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से हैं। और जो पिछली वीडियो का लेक्चर वीडियो lecture था उसमें हमने एक न्यू टॉपिक डिस्कस किया था जो जो रिलेटेड था आपका मशवरे से। आज जो है वो सब्र Tahamul के बारे में देखेंगे। सब्र Tahamul क्या है, सब्र क्या है और Tahamul किसे कहते हैं। उसके बाद उस्वा हसना यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह से सब्र किया और कौन कौन से ऐसे वाक़यात ऐसे पेश आए जिन जिन पर कुछ मिसालें जो मौजूद हैं आपकी बुक में भी मौजूद हैं, तो मैं आपको उन मिसालों से जो है वो अच्छे तरीके से वाज़ेह करूँगी। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि सब्र का मतलब क्या है। सब्र का मतलब होता है रोकना, ठीक है। सब्र का मतलब होता है रोकना, रोकना, और Tahamul होता है बर्दाश्त करना, ठीक है। अब ये है, इसको बेसिकली इंग्लिश में कहते हैं पेशेंस और इसको कहते हैं टॉलरेंस, ठीक है। ये इन दोनों में बहुत डिफरेंस है, बहुत फ़र्क है। तो जो सब्र होता है वो रोकना, उसको कहते हैं रोकना, ख़ुद को रोकना, और Tahamul का मतलब है बर्दाश्त करना, ठीक है। तो सब्र Tahamul के ऊपर जो है वो कुछ इस तरह की चीज़ें हैं कि किसी काम के लिए जो है वो हमें मुनासिब वक्त का इंतज़ार करना चाहिए और इसी के साथ बेकरार नहीं होना चाहिए और मुश्किलात की जो है वो हमें बिल्कुल परवाह नहीं करनी चाहिए कि जो भी मुश्किल आए उसकी भी परवाह नहीं करनी चाहिए। हमें उस टाइम उस उन सिचुएशंस को और उन प्रॉब्लम्स को फेस करना चाहिए, ठीक है। साबित कदम रहना चाहिए, डील करना चाहिए। बेसिकली ये आ, एक मतलब है सब्र का और सब्र Tahamul का, ठीक है। अब बर्दाश्त किसे कहते हैं? जब आप किसी की गलत गलत बात पर, गलत कोई आपके सामने आपके बारे में कुछ गलत बोलता है, कोई झूठ बोलता है आपके बारे में और आपके आपको आपको बुरा लग रहा होता है, बट आप उस पर बर्दाश्त कर लेते हैं, आप उस चीज़ को बर्दाश्त कर लेते हैं, तो वो होता है बर्दाश्त करना, Tahamul करना। और जो सब्र होता है उसको होता है कि वो ख़ुद को आप रोक रहे हैं, यानी आप सब्र कर रहे हैं, आपको आपके पास एक चीज़ नहीं है लेकिन आप कह रहे हैं कि चलें मुझे ये चीज़ अल्लाह ताला मुझे ये चीज़ कल दे देगा या आने वाले टाइम में आपको ये चीज़ एक टाइम पे मिल जाएगी, तो वो होता है उस चीज़ पर आप सब्र कर लेते हैं कि नहीं जो है मेरे पास उस पर सब्र कर लेता हूँ तो कल को मेरे पास और भी जो है वो चीज़ें आ सकती हैं या आपको जो चाहिए वो मिल सकता है। इसी तरह से अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद किया है कि तो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि कुरान पाक आपको पता है अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल फरमाया, तो इस तरह से अल्लाह ताला मुखातिब करते हुए कहते हैं कि आप तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो आप उनकी बातों पर सब्र करें। यानी वो इसलिए कहते हैं कि बहुत से ऐसे मामलात थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में देखा जाए तो एक देहाती का किस्सा जो है वो आपकी बयान किया गया है इसमें कि वो हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से भी रिवायत है कि जब ना एक बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मोटी चादर ज़ेब तन की हुई थी, नहीं पहनी हुई थी, तो एक देहाती ने ज़ोर से ना वो चादर खींची, तो वो खींचने की वजह से ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो गर्दन मुबारक है उनके ऊपर निशान पड़ गया। तो अब उसने ना वो चादर खींच के कहा कि अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अल्लाह ताला ने आपको जो कुछ अता किया है उस माल में से मुझे अता करें। देखें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इस बात पर कि उसने उनकी चादर इतनी ज़ोर से खींची कि निशान पड़ गया, लेकिन उस पर उन्होंने कोई रिएक्शन नहीं दिया, ठीक है, बर्दाश्त कर ली ना ये चीज़। और लेकिन क्योंकि बर्दाश्त की, गुस्सा नहीं किया, तो इसलिए फिर क्या आ, फिर उन्होंने जो है वो उसको माल में से भी चीज़ें अता की, यानी कि जो मांग रहा था वो वो चीज़ भी दे दी। इसी तरह से जो अबू लहब की बीवी है वो आ, आ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते में जो है वो कांटे बिछा देती थी और आ, इसी तरह से आ, कांटे भी बिछा देना और कूड़ा गंदगी जो है वो अबू लहब, आपने ये शायद किस्सा वैसे पढ़ा भी होगा, आपकी बुक में भी मौजूद है कि अबू लहब जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के सामने गंदगी यानी कि कूड़ा वगैरह जिस तरह होता है वो फेंक देता था, लेकिन उस पर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Tahamul किया, बर्दाश्त किया, ठीक है। तो ये देखें ये है कितनी बड़ी बात है। फिर तीसरी जगह पे ये भी है कि जब ताइफ़ के लोगों ने सबसे ज़्यादा जो है वो तंग किया था, जब अल्लाह ताला का पैगाम लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी तरफ गए तो ताइफ़ को लोगों को सबसे ज़्यादा तंग, ताइफ़ के लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पत्थर भी मारे, ज़ख्मी कर दिया, खून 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 कर दिया। तो इस तरह की चीज़ें करने के बावजूद भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब वो पहाड़ों का फ़रिश्ता आया उसने कहा कि अगर आप इजाज़त दें तो मैं अल्लाह के हुक्म से आया हूँ, तो आप, मैं इन दोनों पहाड़ों को जो है वो आपस में मिला देता हूँ ताकि ये तबाह हो जाएगी कौम ताइफ़ की। लेकिन फिर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें माफ़ किया और कहा कि मतलब एक तरह से देखें कि बर्दाश्त किया, माफ़ किया और फिर भी उनको उनके ऊपर रहम ही किया। वो कह सकते थे कि हाँ इन्होंने मुझे बहुत तंग किया है और आप मिला दें पहाड़ ने तबाह कर दें, लेकिन नहीं, हमें जो है वो इस तरह का सबक दिया जाता है कि सख्त के सख्त सख्त से सख्त दुश्मन हो या सख्त से सख्त से सख्त कोई आ, आ, आपको आपके साथ जुल्म कर किया जा रहा है अगर इस तरह, तो भी आप उसको माफ़ कर रहे हैं, ठीक है। तो आप उसे माफ़ करें, ये माफ़ करना सिखाया, सब्र करना सिखाया, Tahamul की एक वो दी है, मिसाल दी है। तो इसी तरह से एक दफ़ा जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में थे तो काफिर ने जो है वो ऊँट की ओझड़ी आपकी कमर मुबारक पे रख दी। तो फिर जब ख़बर हुई हज़रत फ़ातिमा को तो वो आई हैं और उन्होंने आके फिर फ़ौरन से वो ओझड़ी हटाई। तो मैं इस तरह की चीज़ों पर भी सब्र और Tahamul किया और फिर भी उन्होंने क्या किया कि उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको माफ़ किया, ठीक है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है वो हज़रत हमज़ा जो हैं वो आपको पता है कि वो बहुत ज़्यादा करीब दोस्त कंपेनियन थे, यानी सहाबा जो हैं वो साथी थे। और उनका जो है आपके सामने उनका जिस तरह से उनको शहीद किया गया, ठीक है, उनका जो है आपको पता है हिंदा जो है वो उसकी अबू सुफियान की बीवी थी, उसने जो है वो कलेजा जो है वो निकाल के चबाया था। तो सामने आपके सामने ही आपके प्यारों का इस तरह से आपकी शहादत होना और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का देखना, ये एक सब्र की मिसाल है कि आपने इस पर सब्र किया। तकलीफ़ तकलीफ़ होती है। सब्र एक ऐसी चीज़ है जिसमें आपको बहुत तकलीफ़ भी हो रही होती है, लेकिन आप इस चीज़ को सोच के सब्र कर रहे होते हैं कि नहीं अभी ये वक्त है, बाद में ये गुजर जाएगा, बाद में आपको एक अच्छी चीज़ अता होगी, ठीक है, तो उस पर सब्र कर लिया। और इसी तरह से आपकी ज़िंदगी से एक ऐसी मिसाल भी मिलती है कि आपने आ, आसा जो सहाबा कराम हैं सारे, उन्होंने अपनी अपनी जानें जो हैं वो पेश की इस्लाम के लिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जितने भी साथी हैं, ठीक है, हर जंग में जो है वो अपनी जानें पेश की। इसी तरह से अहले बैत जो हैं उनकी बात मैं कर रही हूँ, जैसे हज़रत इमाम हसन हुसैन रज़ी अल्लाह ताला हैं, ठीक है, तो इस तरह से हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हैं और हज़रत ज़ैद अरकम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की एक दफ़ा आँखों में बहुत दर्द हो गया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर आप इस पर सब्र करेंगे तो आपको बड़ा अजर है, ठीक है। तो उन्होंने इस पर सब्र किया कि इस बात से कि इस पर अजर है, ठीक है, इस पर जो है वो इनको बहुत अच्छा बदला मिलेगा, इसके बदले में इनको जन्नत मिलेगी। तो इसी तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है वो हमें सब्र की तलकीन की है। हाँ, हर मामले में अपनी ज़िंदगी के सब्र की तलकीन करें। अब जो सब्र करने वाला है उसको कुछ फ़ायदे भी होते हैं और जो बेसब्र है यानी जिसे सब्र नहीं होता उसको नुकसानात भी होते हैं। सब्र करने में ये है कि आप अगर सब्र करते हैं, सुन्नत रसूल है, ये एक तो सुन्नत रसूल है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई बात पर आप सब्र कर रहे हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात पर अमल कर रहे हैं, तो ये सुन्नत रसूल है। इसी तरह की अल्लाह ताला की रज़ा आपको हासिल होती है, अल्लाह ताला खुश हो जाता है। और इसी तरह से जो आपको नेकियां मिलती हैं, आप बहुत सी बीमारियों से, बहुत सी लड़ाइयों से, झगड़ों से, फसाद से, इस तरह की चीज़ों बहुत ज़्यादा दूर रहते हैं। इस तरह से जो बेसब्र लोग होते हैं उनके लिए कि जो उनको लोग पसंद नहीं करते। अब फॉर एग्जांपल अगर आप में से कोई इंसान सब्र नहीं करता तो आप बार बार ज़िद करते हैं किसी चीज़ की अगर, तो आ, अगला इंसान भी आपको पसंद नहीं करेगा, आप क्योंकि आप सब्र ही नहीं कर रहे हैं उसके ऊपर, ठीक है। छोटी सी एग्जांपल, आपको घर में कोई चीज़ चाहिए, आप फ़ौरन से ज़िद करते हैं नहीं मुझे अभी चाहिए ये, ठीक है, और फिर आप अपने पेरेंट्स को तंग करते हैं कि नहीं मुझे तो ये अभी चाहिए और बस चाहिए, आज ही चाहिए। तो आप क्या कर रहे हैं, आप उन्हें तंग कर रहे हैं, आप उनको दुख दे रहे हैं और आप सब्र नहीं कर रहे। जब आपको वो कह रहे हैं अगर कि मैं आपको ये कुछ आने वाले टाइम में आपको ये चीज़ मिल जाएगी या मैं आपको दिला दूँगा या दिला, ठीक है, या कुछ भी आपके पेरेंट्स कहते हैं, तो आपको चाहिए कि ठीक है आप सब्र करें उस पर, दे देंगे वो आपको लेके, लेकिन आप शोर मचा देते हैं तो वो फिर क्या होता है, आप गुस्सा आता है ना उनको, ज़ाहिर है वो फिर आप उससे भी महरूम हो जाते हैं। इस तरह से सब्र की वजह से जो है वो आप जो है वो इतनी बड़ी मिसाल है कि सब्र करने वाले का सब्र ज़ाया नहीं जाता। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जो तेईस जो साल है ना, तेईस साल के अरसे में जो है वो इस्लाम का जो है वो बोलबाला किया था, इस्लाम का इनकलाब जो है वो आया था। तो ये था आपका आज का टॉपिक जो सब्र से और Tahamul से रिलेटेड था। और हमें भी जो है वो अपनी ज़िंदगी में सब्र और Tahamul से काम करना चाहिए, हर बात पर सब्र कर लेना चाहिए, हर उस बात पर सब्र कर लेना चाहिए जो कि आपके पास अभी मौजूद नहीं है, लेकिन आपको ये उम्मीद रखनी चाहिए कि इंशाअल्लाह वो चीज़ आपके पास कल ज़रूर आ जाएगी। अल्लाह ताला पे पूरा भरोसा रखना चाहिए। आपने इस चैप्टर को अच्छे तरीके से गो थ्रू करना है, आपने अपने बुक से इसको लाजमी रिलेट करना है, पढ़ना है। अगर कुछ समझ नहीं आए तो आपने मुझसे क्वेश्चन करना है। और इसी के साथ जो है वो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट lecture में आप इसकी exercise की exercise करेंगे। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।